हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो बच्चों आज मैं आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन क्लास नाइन्थ की मैथ की चैप्टर नंबर टेन सर्किल से लिया गया है। ये थ्योरम है थ्योरम टेन पॉइंट नाइन। तो इस वीडियो में हम इस थ्योरम को डिस्कस करेंगे, लेकिन इससे पहले मैं आपको एडवाइस करूंगा, अगर आपने थ्योरम टेन पॉइंट एट नहीं पढ़ा है, नहीं समझा है, तो आप पहले उसे पढ़ लीजिए, तब आपको ये थ्योरम समझ में आएगी। अब अगर आपको थ्योरम टेन पॉइंट एट नहीं आता है तो मैं आई के आइकन में लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाकर के थ्योरम टेन पॉइंट एट को देख सकते हैं, या आपकी बुक में एनसीईआरटी की पेज नंबर वन एटी पर है, आप वहां से जाकर के देख सकते हैं। तो इस वीडियो में हम इस थ्योरम को डिस्कस करेंगे। आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए, और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है यार तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो, है ना। इतनी मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, तो इतना तो कर ही सकते हो। चलो फिर शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमसे बोला गया theorem ten point nine, angles in the same segment of a circle are equal. तो इसमें बोला गया है कि अगर मान लो सेम सेगमेंट में एंगल बन रहा है तो वो इक्वल होंगे, लेकिन पहले सेगमेंट क्या होता है ये तो जान लें। मान लो ये हमारे पास कोई सर्किल है और इसको हम ऐसे काट देते हैं, तो जब हम काटेंगे तो क्या मिलेगा, देखो ऐसे हमें दो हिस्से मिलेंगे, एक नीचे वाला और एक मिलेगा ऐसे ऊपर वाला, ठीक है। तो ये दोनों होंगे सेगमेंट। ये होगा हमारा मेजर सेगमेंट, जो बड़ा वाला हिस्सा है वो क्या होगा, मेजर सेगमेंट, और ये वाला होगा माइनर सेगमेंट, ठीक है। Segment is the region between chord and corresponding arc, ठीक है। ये वाला जो रीजन है ये होगा हमारा सेगमेंट। तो दो प्रकार के सेगमेंट होते हैं, major segment and minor segment. PQ हमारे पास कोई कॉर्ड है, ठीक है, ये हमारा सेंटर ओ है। कॉर्ड पीक्यू से बनने वाला जो सेगमेंट है इस पर कहीं भी दो पॉइंट है A and B on the circle, ठीक है। सर्किल के सरकमफ्रेंस पे कोई दो पॉइंट ए बी है, तो यहाँ पर जो एंगल बन रहा है ए पर और बी पर, ये दोनों इक्वल हैं। हमें ये क्या करना है, प्रूव करना है। ये वाला जो एंगल है ए और ये वाला जो एंगल है बी, ये इक्वल है, हमें यही प्रूव करना है इस थ्योरम में। सबसे पहले हम गिवन राइट करेंगे, points P and Q of a circle with center O subtend angle PAQ and angle PBQ at points A and B on circle respectively, respectively. एक बार फिर से पढ़ देता हूं कि गिवन क्या है हमें। Points P and Q of a circle with center O subtends angle PAQ and angle PBQ at points A and B on circle respectively. तो यहाँ पर आप देखो ये हमारा पॉइंट A, ये हमारा पॉइंट B है, इस पर ये एंगल ये एंगल बन रहा है, ये हमें प्रूफ दिखाना है। तो टू प्रूफ क्या हो जाएगा, to prove angle PAQ is equal to angle PBQ, ये हमें प्रूव करना है। Proof this chord PQ subtends angle POQ, chord PQ subtends angle POQ at the center। ठीक है, अब देखो यहां पर आगे जो हम काम करेंगे वो थ्योरम 10.8 से करेंगे। मैं फिर से कह रहा हूं, अगर आपने अब तक थ्योरम 10.8 नहीं देखा है तो आप जाकर के देख लीजिए, या तो आप मेरे PLAYLIST से जाके देख लीजिए, या तो आपकी एनसीईआरटी की बुक में पेज नंबर 180 पे दिया, आप वहां जाके देख लीजिए थ्योरम 10.8। बिना थ्योरम 10.8 को देखे आप इस क्वेश्चन को नहीं कर सकते हैं। तो आगे मैं लिखता हूं, अकॉर्डिंग टू थ्योरम 10.8, अब देखिए थ्योरम 10.8 क्या कहता है, the angles subtends by an arc at the center is doubled the angle subtended by it at any point on the remaining part of the circle.
ओके, इसका मतलब यह है कि सेंटर पे बनने वाला ये एंगल इस एंगल के या फिर इस एंगल के डबल होगा, या फिर कोई और भी पॉइंट होगा इस प्रकार से तो उसका भी डबल होगा। सेंटर पर बनने वाला एंगल डबल होगा सरकमफ्रेंस पे बनने वाले एंगल के, ठीक है। यानी कि एंगल POQ जो होगा वो डबल होगा एंगल PAQ के। इसी प्रकार से एंगल POQ डबल होगा एंगल PBQ के, ठीक है। यही हमें लिखना है इस थ्योरम के अकॉर्डिंग। सो, ये हमारा सो का सिंबल होता है। Angle POQ is equal to double angle PAQ, ये इक्वेशन वन हो जाएगी। And angle POQ is equal to two angle PBQ, ये हो जाएगा हमारा सेकंड इक्वेशन। तो आप इतना राइट कर लीजिए या फिर video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आगे हम सॉल्व करेंगे। देखिए यहाँ तक हम सॉल्व कर चुके हैं, अब हम इसके आगे करेंगे। Equating equation 1 and 2 we have, देखिए जब इस इक्वेशन और इस इक्वेशन को हम कंपेयर कराएंगे तो देखो angle POQ angle POQ same ही है तो इक्वल हुआ। तो जब लेफ्ट हैंड साइड इक्वल हुआ तो राइट हैंड साइड एक दूसरे के क्या होगा, इक्वल होगा। तो जब ये इक्वल होगा तो ये हो जाएगा two angle PAQ is equal to two angle PBQ। Two two cut जाएगा तो हमारे पास बचेगा angle PAQ equal to angle PBQ। और ये हमारा इस थ्योरम का प्रूवेंस हो गया। Finally we write hence proved. तो आप चाहो तो इसे राइट कर लो या फिर video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि इस video के माध्यम से आपको कुछ समझ में आया होगा। अगर आपको कुछ भी समझ में आया तो video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। अगर आपकी कोई क्वेरीज है तो कमेंट बॉक्स में जरूर राइट कीजिए। ओके, मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि video आपको कैसा लगा। video अगर जरा भी पसंद आया है तो video को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।